तो हेलो गाइस, मैं हूं टीटीएक्सी और आप लोग देख रहे हैं OneGame Esports के चैनल को। आज हम लोग एक ऐसे टीम के बारे में बात करने वाले हैं जिस टीम को शायद पहले कोई भी नहीं जानता था। ये स्क्वाड कहने के इंपीरियंट esports का एक टाइम पे पार्ट हुआ करता था। इधर हम लोगों को प्लेयर देखने के लिए मिलते थे आर्टो, जेरेफ, अरमान एंड उसी के साथ साथ Phoenix.
This is Team WSB.
Imperial esports का इधर जो पूरा का पूरा कारोबार है वो हुआ बंद और उसके बाद कहने के इन्होंने टीम चेंज किया। दो प्लेयर्स चले गए अलग, लेकिन अरमान एंड जेरेफ वो एक साथ रह गए और उसी टाइम में जन्म हुआ WSB esports का। WSB esports जब से अनाउंसमेंट किए हैं तब से कहने के इनका जो प्रदर्शन है शुरुआती में ही जस्ट बीजीआईएस के अंदर बहुत ही अच्छा खासा हम लोग कह सकते हैं कि गया था, जिसके बदौलत अगर हम लोग बात करें इनके एक नाम की तो वो कहने के हम लोग को इधर बनता हुआ देखने के लिए मिला था उस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर। एंड देखिए अगर हम लोग बात करते हैं इधर रिजल्ट्स की, सो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कोई भी टीम के लिए सस्टेन करने में। तो उस टाइम पे क्या हुआ, जब इधर टीम का एकदम आया, लाइक टीम आया उसके पहले से ही वो खेल रहे थे, बट बीजीआईएस के बाद से कहने की इनका जो नाम है वो और भी अच्छे से होता हुआ देखने के लिए मिला। हालांकि उन्होंने ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पे फिनिश किया था बीजीआईएस को, लेकिन उस पूरे साल में भी उनके अगर टोटल प्राइस पूल की अगर बात करें तो हम लोगों को समथिंग अराउंड इधर ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर्स के आसपास का देखने के लिए मिला था, जो कि अगर बात करें एक अंडरडॉग टीम जिधर से वो वापस लाइक बाहर आके शाइन करने की बात करें तो वो काफी अच्छा था। उसके बाद अगर हम लोग बात करें चेंजेस की, तो बीच में हम लोगों को बहुत सारे चेंजेस देखने के लिए मिले। इधर हम लोगों को स्क्रीम कहने के ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के जुलाई ट्वेंटी सेवेंथ को ज्वाइन होते हुए देखने के लिए मिले थे, उसके साथ जैप ज्वाइन होते हुए देखने के लिए मिले थे अक्टूबर के आसपास, एंड उसके बाद हम लोगों को लीव भी होते हुए देखने के लिए मिले थे फिफ्थ ऑफ जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर पे। ये सारे चेंजेस के बाद फाइनली उनको मिला एक ऐसा स्क्वाड जो स्क्वाड अभी के टाइम में तो बहुत टॉप नॉच फॉर्म में चल रहे हैं। स्क्वाड पे अभी है अरमान, रेडन, जेरेफ, उसी के साथ अनुज टोपी एंड गॉड्स। ये पांचों प्लेयर मिलके जिस तरीके से प्रदर्शन दिखा रहे हैं मानो की लाजवाब। अगर हम लोग पिछले कुछ रिजल्ट्स की बात करें जो कि हम लोगों को ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के अंदर देखने के लिए मिला है ये सारे चेंजेस के बाद, तो वो निकल के आता है sports survival saga season three, जिस पे उन्होंने थर्टीन पोजीशन लिया। देखिए एक बार अचानक से टीम चेंज होने के बाद थोड़ा सा तो टाइम जरूर लगता है। उसके बाद हम लोगों को the world of battles की तरफ से विंटर इन्विटेशनल वो खेलते हुए देखने के लिए मिले, जिधर जैसे कि मैंने कहा जस्ट उन्होंने शुरुआत ही किया था और दोनों ही tournaments kind of similar time में चल रहे थे। इधर पाँच जनवरी को एक टूर्नामेंट चालू हुआ था, छठे जनवरी को दूसरा टूर्नामेंट, जिसकी वजह से दोनों में ही जो है वो कुछ खास प्रदर्शन नहीं आ पाया। लेकिन उसके जस्ट बाद अगर हम लोग बात करें तो दो टूर्नामेंट फिर से हम लोग को आसपास के डेट्स पे देखने के लिए मिले। इवन हम लोग कह सकते हैं सेम डेट्स पे इधर शुरू होते हुए देखने के लिए मिले। एक था after sports the multiverse series twenty twenty four, उसी के साथ साथ Bingo Nachos game on cup.
गेम ऑन कप पे उन्होंने सेकंड पोजीशन लिया डायरेक्टली, जिसके वजह से उनको मिला 1204 डॉलर्स, जो कि एक बहुत ही अच्छा शुरुआत है फर्स्ट मंथ के अंदर ही। उसके बाद हम लोग को वही चीज़ आगे कंटिन्यू होता हुआ देखने के लिए मिला आईको ऑल स्टार कप पे, जिधर उन्होंने फोर्थ पोजीशन लिया। Then up sports Patriot cup twelfth position. उसके बाद थोड़ा सा डाउन हुआ परफॉर्मेंस आईको प्रो सीरीज पे। ESL Snapdragon pro series पे उन्होंने थर्टीन पोजीशन लिया, उसी के साथ 2560 डॉलर्स कमाए। लेकिन उसके बाद जिस फॉर्म के बारे में मैं बात कर रहा था वो फॉर्म उनको मिला और ये फॉर्म कुछ ऐसा चल रहा है, बैक टू बैक दो टूर्नामेंट्स के विनर वो बन चुके हैं। वन प्लस डोमिनेट एरिना की अगर बात करें तो उन्होंने फर्स्ट पोजीशन लिया, जो कि एक सी टी टूर्नामेंट था जिस पे उन्होंने 1628 डॉलर्स जीते। उसी के साथ साथ एक बी टी टूर्नामेंट जो कि था स्काई स्पोर्ट्स चैंपियन सीरीज 2024, उस पर उन्होंने फर्स्ट पोजीशन एक बार फिर से लिया और उसी के साथ साथ 6042 डॉलर्स उधर से जीतते हुए देखने के लिए मिले। सो, अगर हम लोग बात करें इस टीम की तो ये टीम अभी शाइन कर रही है और राइजिंग स्टार्स कहीं ना कहीं राइज कर चुके हैं। अभी वक्त है इनके लेगेसी बनाने का और उसी के साथ साथ कंसिस्टेंसी मेंटेन करने का। सो लेट्स सी क्या वो सेम चीज हम लोग को OneGame प्रो चैंपियनशिप पे भी देखने के लिए मिलता है कि नहीं। आप लोग जरूर बताइएगा आप लोगों को क्या लगता है उन कमेंट सेक्शन। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है so make sure to hit that like button, share कीजिए दोस्तों के साथ और उसी के साथ साथ सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल भी मत भूलिएगा और बेल आइकन को तो दबा ही दीजिए, क्योंकि जो भी वीडियोस हम लोग लेके आएंगे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक OneGame Esports को फॉलो नहीं किया ऑन इंस्टाग्राम, अभी के अभी जाके फॉलो कर लीजिए, क्योंकि क्या पता नेक्स्ट टूर्नामेंट पे आपको भी खेलने का मौका मिल जाए और वो न्यूज़ आप बिल्कुल भी ढीले में नहीं मिलना चाहेंगे आप लोगों को। तो इसी वजह से जल्दी से जाइए, अभी के अभी फॉलो कीजिए। तो अभी के लिए इतने ही गाइस, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए stay tuned, bye bye and peace off.